Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मटन पचौनी बनाने का बहुत ही आसान और बिना झंझट वाला तरीका, जिसे अगर आप एक बार बना के खा लेंगे ना तो आप इसी तरीके से बार बार मटन पचौनी को घर पे बना के खाना पसंद करेंगे। तो आप इस तरीके से एक बार मटन पचौनी घर पे जरूर ट्राई करके देखिएगा, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। मटन पचौनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने साढ़े सात सौ ग्राम मटन का पचौनी लिया है। अब हम इसे अच्छे से धो के छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। देखिए मैंने इसे अच्छे से धोने के बाद छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब हम गैस ऑन करेंगे और एक कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज कर सकते हैं और ऑयल को अच्छे से गर्म होने दें। देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा साबुत जीरा और दो तेजपत्ता ऐड करके इसे हम हल्का सा फ्राई होने देंगे। देखिए हल्के से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम तीन मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और हम प्याज को मीडियम फ्लेम में अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। जब तक प्याज अच्छे से फ्राई हो रहा है तब तक हम इसके लिए मसाला बना के रेडी करेंगे। मसाला रेडी करने के लिए हम एक मिक्सर के जार में एक पूरा लहसुन को छील के लेंगे। अब इसमें हम एक इंच कटा हुआ अदरक, तीन सूखी लाल मिर्च और कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। खड़े मसाले आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसका यूज करें। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका हम फाइन सा पेस्ट बना के रेडी करेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से इसका पेस्ट बना के रेडी कर लिया है। और इधर हमारा जो प्याज है वो भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम मटन पचौनी को ऐड करेंगे और हम इसी टाइम में इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम सबसे पहले कवर करके हाई फ्लेम में पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे, जिससे कि इसका जो पानी है वो अच्छे से निकल जाएगा। देखिए मटन पचौनी को फ्राई करते हुए पाँच मिनट हो चुका है और इधर मटन पचौनी ने अपना सारा पानी छोड़ दिया है। अब यहाँ पे हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे हम फिर से कवर करके लो फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए मटन पचौनी से ऑयल सेपरेट होने लग गया है, यानी कि मटन पचौनी अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम हमने जो मसाला बना के रखा था उसे इसमें ऐड करेंगे। अब हम मिक्सर के जार में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसे भी इसमें ऐड कर लेंगे। अब इसमें हम सूखे मसाले भी ऐड करेंगे। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मीट मसाला ऐड करेंगे। मीट मसाला आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम मसाला को कवर करके मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि मसाला से ऑयल सेपरेट ना होने लगे।
तो देखिए यहाँ पे मुझे इसमें थोड़ा सा कलर फीका लग रहा है, तो यहाँ पे मैं हाफ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दूंगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, बस इसमें अच्छा कलर आएगा, अदरवाइज इसका जो टेस्ट है उसमें कोई डिफरेंस नहीं आता है। तो आप चाहें तो इसे ऐड करें या तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हम कवर करके मसाला को अच्छे से फ्राई होने देंगे। देखिए मसाला से ऑयल सेपरेट होने लग गया है, यानी कि मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम एक बड़ा गिलास पानी ऐड करेंगे, जिससे कि मटन पचौनी अच्छे से पक जाएगा। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम कवर करके लो फ्लेम में अच्छे से पकने देंगे जब तक कि इसका जो पानी है वो बिल्कुल ड्राई ना हो जाए और इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए इसका जो पानी है वो बिल्कुल ड्राई हो चुका है और इससे ऑयल सेपरेट होने लग गया है, यानी कि हमारा जो मटन पचौनी है वो बन के रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे हम गैस को ऑफ कर देंगे। देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी मटन पचौनी बन के रेडी हो चुका है। देखिए यहाँ पे मैंने गर्मा गर्म मटन पचौनी को सर्व कर लिया है और आपने देखा कि इसे बनाना कितना आसान है और इसे बनाने में कोई भी झंझट नहीं है, बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है और इसे कोई भी बना सकता है। और आपको देखने से भी पता चल रहा होगा कि कितना टेस्टी बना है और यकीन मानिए जितना दिखने में टेस्टी लग रहा है उससे ज़्यादा खाने में भी टेस्टी है। तो आप भी इस तरीके से एक बार बिना झंझट वाला मटन पचौनी घर पर जरूर ट्राई करके देखिएगा, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। और यकीन मानिए अगर आप इस तरीके से एक बार मटन पचौनी को घर पर बना लेते हैं तो आप इसी तरीके से इसे बार बार बना के खाना पसंद करेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दे और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे मेरे आने वाले नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you for watching.